नमस्कार, मैं नीलांजन तिवारी, आप देख रहे हैं The Bharat Post और आज हमारे साथ एक खास मेहमान है छत्तीसगढ़ के खाद्य और संस्कृति मंत्री श्री Amarjeet Bhagat जी। सर, हम आपका स्वागत करते हैं अपने प्रोग्राम में।
जी नमस्कार।
देश में संसद से लेकर सोशल मीडिया और सड़क तक हंगामा बरपा हुआ है, किस चीज को लेकर? किसान बिल को लेकर। इस पर आपकी राय क्या है, आपके पार्टी का क्या स्टैंड है?
वो पूर्ण रूप से जन विरोधी है, किसान विरोधी है। इस एक्ट के आने से जमाखोरी बढ़ेगी। ऐसा महसूस होता है कि ये बड़े उद्योगपतियों को लाभ पहुंचाने के लिए लाया गया है और आनन फानन में इसको पारित कराया गया है।
देश के रक्षा मंत्री, प्रधानमंत्री, सबका कहना यह है कि बिल का जिक्र नहीं किया गया है, लेकिन एमएसपी की व्यवस्था बरकरार है, उनसे कोई हक नहीं छीना जाएगा किसानों से।
इनकी बातों की कोई विश्वसनीयता नहीं है। और प्रधानमंत्री जी ने एक बात और कही थी, उन्होंने कहा था कि हम हर वर्ष दो करोड़ युवाओं को रोजगार देंगे।
रोजगार हम्म।
उन्होंने दिया नहीं। एक के बाद एक उनकी बात जो है झूठ निकली। लेकिन माननीय प्रधानमंत्री जी केवल स्टंटबाजी, केवल स्लोगन में ही मस्त रहते हैं। जितनी भी बात कही वो केवल जुमला साबित हुआ है।
दो चीज काफी सुनने को मिलती है और अभी एक चीज सुनने को मिली है कि जैसे भाजपा या केंद्र की सरकार जुमलावादी है, तो वहीं भाजपा आरोप लगाती है विपक्ष का कि विपक्ष अफवाह फैलाती है और विकास विरोधी है। पिछले एक वर्षों में करीब बयालीस हजार किसान और मजदूरों ने आत्महत्याएं की, तो जो डर एक पैदा होता था किसानों के मन में, उनको डर को खत्म करने के लिए जो रिस्क नहीं ले पाते थे, उन उनके लिए ये कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के जो है बिल में संशोधन किया गया है। तो आप विकास विरोधी क्यों बनते जा रहे हैं? आपकी पार्टी विकास विरोधी क्यों बन रही है?
ये दूसरा ईस्ट इंडिया कंपनी को लाने जा रहा है, ये दूसरा ईस्ट इंडिया कंपनी बनेगा। जब अर्थव्यवस्था में एक तरफा उनका कब्जा होगा तो सभी निर्णय सरकार नहीं करेंगी बल्कि उद्योगपति करेंगे। छत्तीसगढ़ बेस्ट मॉडल है पूरे हिंदुस्तान में।
छत्तीसगढ़ बेस्ट मॉडल है, तो छत्तीसगढ़ अगर बेस्ट मॉडल है तो किसानों के लिए उन्होंने आपके डेढ़ साल के सरकार हो गए तो ऋण माफी जैसे कुछ जो है मदद की किसानों को।
पूर्ववर्ती सरकार में जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार छत्तीसगढ़ में थी तो लगातार किसान आत्महत्या की घटनाएं घट रही थी। सरकार बदलने के बाद माननीय bhupesh baghel जी ने किसानों के लिए कई योजनाएं बनाई और उसको अमली जामा पहनाया। सबसे पहले उन्होंने सत्ता संभालने के महज दो घंटे में छत्तीसगढ़ के जितने किसान थे और कर्ज में जो दबे हुए थे, सभी का एक एक ओर से, एक ही घोषणा में, एक ही दस्तखत में सबका कर्जा माफ़ कर दिया।
अब ये जो बिल है ये लोकसभा में, ये राज्यसभा में पास हो चुका है, तो क्या आपके प्रदेश में इसे लागू किया जाएगा या आपके प्रदेश, आपकी सरकार, आपकी पार्टी कुछ अलग नीति रणनीति पर काम कर रही है इसको लेकर?
देखिए, आज पूरा देश उद्वेलित है। कृषि बिल जो लाया गया है उसको लेकर के सबके मन में शंका है और सभी इसका विरोध कर रहे हैं। कल पूरा bharat bandh था, भारत की जो आवाम है सड़कों पर थी और जम करके इस बात का विरोध कर रही है। तो प्रधानमंत्री जी से पुनः आग्रह कि इस बिल को वापस ले। इतना जब विरोध हो रहा है तो क्यों आप हठधर्मिता अपना रहे हैं, लोगों के ऊपर जोर ज़बरदस्ती क्यों कर रहे हैं, क्यों लादना चाहते हैं? छत्तीसगढ़ में माननीय मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने आह्वान किया है और हमारे प्रदेश अध्यक्ष ने कि हम 20 लाख किसानों के साथ इसका दस्तखत करके और विरोध प्रदर्शन करेंगे और इसके लिए हम अभियान भी शुरू कर दिया गया है।
हम्म। अच्छा।
आ, मैं कहना चाहता हूँ कि जब नोटबंदी से फ़ायदा नहीं हुआ, जीएसटी से फ़ायदा नहीं हुआ, जीएसटी से में पिछले अप्रैल से अभी तक का हमको छत्तीसगढ़ का हक और कई अन्य राज्यों को हक उनका अधिकार नहीं मिला। लोगों को दो करोड़ रोजगार प्रति वर्ष देने की बात की थी, वो भी नहीं हुआ। तो कृषि बिल ला करके कौन सा भला कर लेंगे जिसमें बड़े उद्योगपतियों के लिए रास्ता बना रहे हैं। छत्तीसगढ़ की जनता, पूरे हिंदुस्तान की जनता मांग करती है कि ये बिल को वापस लिया जाना चाहिए और राष्ट्रपति से आग्रह पत्र हम लोग भेज रहे हैं कि वो इस पर दस्तखत ना करें।
तो ये थे हमारे साथ छत्तीसगढ़ के खाद्य और संस्कृति मंत्री श्री amarjeetbhagat जी, जिन्होंने अपनी अपनी सरकार और अपनी पार्टी की बात रखी किसान बिल को लेकर। ऐसे ही मेहमानों को हम लाते रहेंगे आपके बीच और करते रहेंगे भारत के लोगों की बात। आप भी देखते रहिए The Bharat Post. धन्यवाद सर।